क्योंकि कौम की अगवाई करने वाले वो लोग थे एक कर्मा भाई थी जिसने इतियाच लिख दिया जिद की और भगवान को अपने घर पे बुला के भोजन करया एक वीरतेजाजी महाराज थे इसी कौम के जिन्नोंने गूजरी की गायों के लिए साधत दी और एक अजार साल पहले जादातर लोग देवता 500-400 साल पहले वे थे अगर एक अजार साल पहले साधत देखे इस देश और विश्व के अंदर किसे ने नाम रोशन किया इस कौम का किसान का वो वीरतेजाजी महाराज थे जिन्ने पूरे देश के अंदर मज्ज़ पर देश गया इस बार वहा हल जोतने से पहले वीरतेजाजी को याद करता है दुर्वाग्या से हमारे नेताओं ने वीरतेजाजी महाराज के कभी नाम नहीं लिया कभी तेजाजी का जेकरा नहीं किया तेजाजी महाराज क्या अदर सिस्ता पित करने की बात नहीं की मैं धन्यवाद हूँगा जीट के गया था हर लोगचभा का मेंबर कोई मोदी की जे बोलडा था कोई सोनिया की बोलडा था कोई राउल की बोलडा था कोई अपने देवताओं की बोलडा था लेकिन वीर तेजाजी का जेकराइस हिंदुस्तान की पार्लेमेंट के अंदर की दिन लगाया वो नागोर के सांतर में लगया उसने का कि वीर तेजाजी महाराज नागोर की धर्ती के थे वेचे तो लोग देवता सब के थे उन्हों का जनम नागोर की धर्ती पवा और प्रोवकार के लिए उन्होंने वचन निबाया और वचन इतियास गवाए कि वचन निबाने वाले कम लोग थे या तो राजा राम ने वचन निभाया और एक कावच चली गरगुकूल रीद सदा चली आई प्रान जाये फर वचन ना जाई उस वचन को अगर निभाया तो वीर तेजा जी महाराज निभाया वो इसी कौम साते हैं वो किसान कौम साते हैं उनका नाम लेता ही हमारा सिना चोड़ा हो जाता है लेकि तुर्भा केसे इस राजास्तान के अंदर तेजा जी के भक्तों की तो कमी नहीं है लेकिन पॉलिटिकल राज नितिक जो लोग हैं वो तेजा जी महाराज को भूल जाते हैं उबदान सभा, लोक सभा के अंदर जाने के बाद, उचे पदों पे पहुंचने के बाद, अपने परिवार का ध्यान दखते हैं, या तेजा जी के भक्तों को केसे कुचला जाए, किस तरह उनका इलाज करें, इसी चीज का ध्यान दखते हैं, भाईयों, लड़ते लड़ते, 20 साल मुझे हो गई, और कोलेज उनिश्टी के जमाने की बात करूँ, तो 1903 में से, 7 और 23, 30 साल का संगर्ष आपके सामने हैं, और ये कैसे निकले, कभी अगर आप इसके अंदर जाओगे, तो आपको लगेगा, कि एक वक्ती, जिसके सारे लोग खिलाब थे, एक जमाना था इसी कॉंग्रेज सरकार की, गेलोज सरकार के समय, आपने देखा होगा, 2001, जब हम लोगों को किस तरह फचाया, और इस समाज के बड़े-बड़े लोग उसके अंदर नोल थे, लेकिन अनमान बेनिवाल ने हिम्मत नहीं आ रही, परिवार खो दिया, उसके बाद, इस आगे बिठाने का परियास किया, मैं चाहता तो तीन में, वसंदरा के हाता जोड़ी करके मंत्री मन जाता, टिकट लेता, मैं का मुझे टिकट नहीं चीए, मैं वसंदरा को देखना नहीं चाहता, लडाई लड़ी, हार गया थोड़े बोटों से, आठ में, बिना वसंदरा लाया, और MLA मनते ही, वसंदरा जगड़ावा, पार्टी से बाहर निकाला, और 2008 से पंदरा का दर्मियान, जो संगर्स था, वो आपके सामने था, एक व्यक्तिन है, सत्ता जिसके एक गिज रही, सत्ता को छोड़ता चला गया, अपने भाईयों के समान की रही लड़ते लड को पे थे, पंजाब, हरियाना, यूपी के किसान पुकार कर रहे थे, अन्मान जी, मोदी की सत्ता छोड़ो, हमारा साथ दो, एक तरफ आपके तकलीप में भाई है, और दूछ रितरफ सजी हुई कुर्सी है, मैंने एक जटके के अंदर मोदी की सत्ता छोड़ी, और ने चा में भी चार बार सत्ता ठुक रहे है, मेरे घर में गेलोद, मोदी और वसंद्रा की फोटू नहीं है, मेरे घर में वीर्तेजाजी की फोटू है, धन्ना भक्त की फोटू मिलेगी, कर्मा भाई की फोटू मिलेगी, मेरा कोई आला कमान नहीं है, मेरे आला कमान आप लोगों, जिनके आगे मैं जुकता हूँ अगर मुझे डर लगता है तो सिरफ आप लोगों का डर लगता है बागे अनवान बेनिवाल को किसी का डर न लगता इस राजस्तान को ने हार्ड कोर अपराजियों को उनका हंजाम तक पहुँचाना लाज अगर किसी ने किया जिननों किसान कौम की खिलाफत करी इसी व्यक्ति ने किया और मैं तो साइद मुझे नजदिक से जो लोग जानते हैं वो ये भी जानते होंगे कि नेताओं के तो चारों तरफ दलालों की फोज खड़ी रहती है हनुमान बेनिवाल के घर के दरवाजे आम आज में करे खुले रहते हैं वो खुद सुनाई भी करता है परियाज भी करता है और हर वक्ति को न्याई दिलाने की बात करता है पिडित शाय उसकी जाती कोई भी हो मैं परियाज करता हूँ कि पिडित को न्याई मिले पिडित के साथ रहता हूँ इसलिए आप दोनों हातों से मुझे आशिरवात देते हैं मैं इतना ही विश्वास आपको दिलाता हूँ जो जिम्हेदारी आज चार साल पूरे में मुझे आज से 23 तारी के न आज ही के दिन जोती मिर्जा को बाई चैली साचरे वड़ा घीत गुए था नागोर के लोगों ने याद है ना आपको सारा चार सालोगों इस बात के पैसे 24 में मैं नी ओप्रेशन किया था उसका निर्जली लड़के किया मैं हारता नहीं हूँ ठता नहीं हूँ मेरी ही कादत है मिशन उस जगे वो ही तहद और इस तोर की करपा है कि उस्तर कॉंस्टेंसी के लोग कितने मजबूत होंगा आप देखे 2018 में गेलोग अपनी गली गली परचार कर रहा था पाइलेट अपने गांगां जा रहा था अपनी कॉंस्टेंसी में लेकिन हनमान बेरिवाल राजस्तान के अंदर अपनी पार्टी के परतियाशियों को किसान के बेटों को जिताने के लिए उनके लिए परचार कर रहा था खियूंसर के गांगां बने गया फिर भी 20,000 के लगबग जीद देला के का कि जाईए कौम को आपकी आफशिक्ता है राजस्तान को आपकी आफशिक्ता है उसी तरह जब लोगसभा का 19 का चुनाव लड़ा खियूंसर के बाद अगर सबसे बड़ी बड़त मुझे मिली तो परबस्ष और नावा के अंदर करीब 40-45,000 की बड़त देके आपने कहा कि अनवान जी 14 के अंदर हम आपको पैचान नहीं पाएते इस बार उस 14 की भरपाई भी कर रहे है और आपको लोगसभा के अंदर बेज रहे हैं आप हमारा मान समान बढ़ाना काम करना परियास मैंने किया आप दूसरे सांस दोगा अगर काम देखेंगे तो निश्चित रूप से मुझे उनसे आगे पाऊगे दुर्बागे से दो साल कोवीड आ गया कोवीड के अंदर आपने देखा होगा कि ओक्षिजन के अबाव के अंदर किस तरह जवान दम तोड़ रहे थे कोवीड में वेंटिलेटर रेमडी सेवर के लिए लोग तरप रहे थे उस वक्त भी आपका सांसद आपके बीच था किसे अस्पिताल का दोरा कर रहा था वो MP कोटे से वेंटिलेटर खरीज रहा था परियास कर रहा था कि हमारे लोगों को कैसे बचाय जाए खुद कोविड पिडित होते हो भी दुबारह जब कोविड की लेर आई उसके अंदर अगर गूमते वेंट देखा सेवा करते देखा तो आपने अपने सांसद को अपने भाईयों के वीच सेवा करते देखा होगा इस लोग सबा के अंदर पूरे राजस्तान की फेरोकारी करने वारा कोई अगरी व्यक्ति है तो भी इस तो मोधी की जेजे कार करते हैं एक व्यक्ति इस राजस्तान की चिंता करता है उतेजाजी के भक्तों की चिंता करता है जब देश का किसान तकलीप में होता है और अगनीपत के मामले के अंदर अगनीपत के मामले के अंदर जब देश में सेना को ठेके पर दिया जाता है अगनीपत योजना लागू होती है तब देश का एक मातर एंपी जो जवानों के साथ लोगसभाग के अंदर अगरावाद उठाता है और जोटपुर में दो लाग जवानों की रेली करके अगर मोधी को चेतावनी देता है वो नागोर का साथ सदे वो कहता परजान मंत्री जी हम आ रहे हैं और सेना को ठेके बनी देने देंगे कोरोना टिड़ी, बढ़ती महंगाई और E.R.C.P. के मामले के अंदर अगर राजस्तान के परतेक जिले की कोई बात करता है इस राजस्तान के परतेक पिडित किसान शिडुल ट्राइल, शिडुल काइट और सर्व समाज की बात लोग सबाग अंदर करता है वो नागोर का सांसेदे जिसने कभी ये नहीं देखा कि मैं मेरी जाती के लिए लड़ रहा हूँ वो सर्व समाज के लिए लड़ रहा है और अपनी कोई के लिए भी लड़ रहा है मैं हमेसा एक ही बात कहता हूँ जो व्यक्ति अपनी कोई का नहीं वा वो कभी दूसरी कौम का नहीं हो सकता एलिए अपनी कौम की सेवा करना जरूरी है लेकिन मैं कौम के नौजवानों को कभी ये नहीं कहता जमीन पर कबजा कर लो गलत काम कर लो मैं यहीं कहता हूँ हमें अन्याई के खिलाब लड़ना है हमें नसे की परवर्टी से दूर रहना जवानों हमेसा एक बात कहता हूँ कि हमें नसा नहीं करना आपके इद्ध तो नसे की इतनी परवर्टी नहीं है लेकिन मारवाड हनमानगर गंगानगर से लेके तमाम राज़स्तान में देखें तो किसान के बेटे जिस तरह नसे में डूब रहे हैं घर बरबाद हो रहे हैं माबाब तकलीप में हैं बच्चे तकलीप करने रहे हैं और जो ज़्यादातर सड़कों पाप एक श्टेंट देख रहे हैं उनमें भी सबसे मेतमून नसा है कल काई एक वाकिया बतातो मेरे माँ आग और के पास का आप बताईए कि सोचल मीडिया का मतलब ये नहीं का पोपुलर्टी और अपने वीडियो बना के डालो सोचल मीडिया का मतलब अमारे बोमारामजी निथारवाल पूर शर्पंचाब अंजू देवी जी मेरे साथ पदारेवे प्रमुक मंचासिन समानित मंच मोजीद भुजर्गों नोजवान सातियों और बड़ी तादाद के अंदर आसिरवाद देने पदारी मातर सक्ति माताई बेने और प्यारे बच्चों आज इतियास के अंदर अगर हमारी कौम को याद किया जाता है और रादस्तान के इतियास की ग्याम भी बात चलती है तो तेजा जी माराज कर्मा भाई धना भग्त जैसे हजारों लोग जिन्होंने साधद दी और कर्मा भाई ने जिद करके जिस तरे भगवान को अपड़ें भोजन करवाया और हमारे इतियास को अगर सही लिखा जाता तो इस रादस्तान का इतियास इस कौम सही एतापड़ा मिलता दुरबाग्ये से इतियास को तोड मरोड के पेस किया गया ने तो हिंदुस्तान का इतियास लिखने के अंदर हमारे लोग थे और नई रादस्तान का इतियास लिखने में हमारे लोगों की भूमिका रही हम लड़ते रहे संगर्स करते रहे मैं धन्यवादों का नोजवानों का सोशल मीडिया का किनों ने संचार करांती के माज्यम से एक नए जोश औरूजा के साथ एक दूसरे से हमें जोड़ा आज रादस्तान के एक कौने में बेठा किसान का बेटा दूसरे कौने में बेठे किसान के बेटे की तकलीव समझता है लेकिन दुर्बा के इस बात का है कि हमारा इतना बड़ा पर्टिश्ट होते हुए भी इतनी बड़ी संक्या होते हो भी देश के अंदर एक जमाना याद करें कि कितने मिनिस्टर सरकारों हुआ करते थे राजस्तान में तो हम सत्ता के नज़्दीक भी नहीं पहुँचे इसमागे कमी रही आपकी कमी नहीं रही आपने वोट दिया हमें सब वोट दे के विदान सभा लोग सभा के अंदर भेजा कमी उन नेताओं की रही वो लड़ते रहे एक पार्टी के अंदर दम घुटा दूसरी पार्टी का दुपटा पहन लिया एक में घुटा दूसरी का पहन लिया तीसरी के अंदर चले गए कोई UP का जंडा उठा लाया, कोई हर्याना का ले आया, कोई पंजाब, कोई दिल्ली का लेकर आ गया, ने तो पार्टी मनाई राजस्तान के अंदर, और नहीं हमें, दूसरी पंक्ति के नेताओं को, बच्चों को लड़ना तयार किया, नहीं PD तयार नहीं की, अगर किये तो सि बेटा, बेटी, पोती, पोता, इसी से राजस्तान और महरवार पीछे रह गया, आज, मैं दो दिन पहले पंजाब था, अन्मानगर गंगानगर के किसानों के डेलीगेशन के साथ गया, बहुत से लोग ऐसे थे, उनमें से जवान, जो पंजाब की धर्ती को देखके, हमारे साथ के लोग थे, अपने हे बोले साब, क्या हर्याली है, क्या हरा बरा Himra, कितना ओत्पादन होता होगा, मैंरे का येई पंजाब हो जाता नागोर, अगर हमारे नेताओं की सोच ठीक होती, तो यहाँ की धर्ती भी इस्तिनान ओत्पादन करती है, लेकिन सोच नहीं थी, सो लाइट आएगी तो करंट आजाएगा बच्चां पड़ेगी तो चली जाएगी और नेर आएगी तो पानी सुद नहीं होगा भाईयों इसलिए इन सब चीजों को भूलो और बोर्ट डालते रो और ये पन्नाम हमने भोगा और उसकी वज़े से हमारी कौम राजस्तान में जोरोगी